हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया। आज हम फिजिक्स का चैप्टर यूनिट मतलब थ्री और चैप्टर फाइव जो फोर नंबर के ऑब्जेक्टिव है, जिसमें से चुंबकत्व और द्रव्य mathematics and matter के ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं हम। इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आसान है क्योंकि इसमें से चार नंबर के ऑब्जेक्टिव आते हैं। तो चार नंबर के ऑब्जेक्टिव एक <clears throat> अच्छा खासा वेटेज है। क्वेश्चन लेते हैं हम। पहला, सही विकल्प चुनकर लिखिए, तो choose a correct option. First question है हमारा, वेबर पर मीटर स्क्वायर किसका मात्रक है? Weber per metre square is the unit of, तो weber per metre phi is equal to B into A होता है। फाई की यूनिट होती है वेबर और ए की यूनिट होती है मीटर स्क्वायर। तो फाई बाय ए मतलब वेबर पर मीटर स्क्वायर जो है वो यूनिट किसकी होगी? बी की। और बी क्या होता है? Magnetic field. तो चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है weber per metre square. Next question लेते हैं। क्वेश्चन है चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक क्या है? तो चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक वेबर पर मीटर स्क्वायर होना चाहिए। तो ये है मैग्नेटिक फील्ड का। यहां से एक और यूनिट हमको दिख रही है, न्यूटन प्रति एम्पियर इंटू मीटर। तो यहां पर मिसप्रिंट के कारण ये दोनों आंसर सही है, newton per ampere into metre और वेबर पर मीटर स्क्वायर। एक formula F is equal to B I L होता है, तो उसके रिस्पेक्ट में अगर हम बात करें F बराबर B I L sine theta होता है, और उसके लिए अगर हम बात करें तो हमारे पास यूनिट होगी न्यूटन प्रति ampere into metre, newton per ampere into metre. और अगर चुंबकीय क्षेत्र के मात्रक की बात करें तो दूसरा मात्रक अभी हमने डिस्कस किया वेबर पर मीटर स्क्वायर। तो दोनों मात्रक इसके दोनों यूनिट है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, चुंबकीय सुई को असमान चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है। अगर एक मैग्नेटिक नीडल है वो अनयूनिफॉर्म या नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में प्लेस्ड की जाती है तो वो किसकी तरह बिहेव करेगी या उस पर क्या अप्लाई होगा? फोर्स होगा, टॉर्क होगा, दोनों होंगे, दोनों नहीं होंगे। तो हमारा आंसर जो है, आंसर होगा उस पर फोर्स भी अप्लाई होता है और टॉर्क भी अप्लाई होता है। फोर्स तो हमेशा ही अगर कोई नीडल को अगर हम कहाँ रखेंगे, <clears throat> magnetic field में रखेंगे तो फोर्स तो जनरेट होता ही है, लेकिन उस पर टॉर्क जो है वो तब जनरेट होगा जब वो असमान मतलब नॉन <clears throat> uniform magnetic field होगा। नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन है वो क्वेश्चन है, यदि एक चुंबकीय क्षेत्र B तथा एक चुंबक का चुंबकीय आघूर्ण m है तो उस पर अधिकतम स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी? If the magnetic field is B and the magnetic moment of a magnet is m, then the maximum potential energy, maximum potential energy जो होती है m into B के इक्वल होती है। और यहाँ पर u जो है स्मॉल m आ जाएगा और यहाँ आ जाएगा स्मॉल b, क्योंकि m जो है वो कैपिटल M के इस प्लेस पर क्या दिया है, स्मॉल m दिया है। हमारा आंसर होगा m into B. Next question लेते हैं हम।
लौह चुंबकीय पदार्थ का एग्जाम्पल है। फेरोमैग्नेटिक एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बेटा, ये एग्जाम में आएगा, लिख लीजिए, याद कर लीजिए। फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का जो एग्जाम्पल है वो है F E C O and N I. Iron, cobalt and nickel are called ferromagnetic substance. Iron, cobalt और निकिल को, लोहे को, कोबाल्ट को, निकिल को लौह चुंबकीय पदार्थ कहा जाता है। तो यहाँ पर आंसर बी होगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है, निम्न की चुंबकीय प्रवृत्ति अल्प किंतु धनात्मक होती है। The magnetic tendency of the following is small but positive. Small but positive जो है वो हमारा अनुचुंबकीय पदार्थ होता है, पैरामैग्नेटिक मटेरियल होता है, जिसके लिए चुंबकीय प्रवृत्ति टेंडेंसी जो होती है स्मॉल होती है और पॉजिटिव होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं हम। फिल इन the blanks जो है उसको हम डिस्कस करते हैं। ध्रुव प्राबल्य का एस आई मात्रक क्या होता है? स्मॉल एम की बात कर रहे हैं, पोल स्ट्रेंथ की बात कर रहे हैं, तो पोल स्ट्रेंथ का फार्म यूनिट होता है एम्पियर इंटू मीटर। तो याद रखना ये ampere into metre is the unit of pole strength, ध्रुव प्राबल्य का मात्रक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबकीय आघूर्ण की दिशा एस ध्रुव से एन ध्रुव की ओर खालिस्तान के अनुदिश होती है। The direction of magnetic moment is from S pole to N pole and along with. तो अलोंग विथ हम ये बोल सकते किसके अनुदिश होती है? तो अक्ष के अनुदिश होती है, चुंबकीय अक्ष। यहां पर आ जाएगा की ओर, चुंबकीय अक्ष के अनुदिश होती है। और यहां हम लिखेंगे मैग्नेटिक एक्सिस, मैग्नेटिक एक्सिस के अलोंग होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक क्या होता है? चुंबकीय आघूर्ण आप जानते हैं कैपिटल एम को कहा जाता है। मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो कैपिटल एम को कहा जाता है और capital M small m into two L के इक्वल होता है। स्मॉल एम की यूनिट अभी हमने जस्ट डिस्कस की बेटा, क्या होती है अगर आपको याद हो तो स्मॉल एम की यूनिट होती है एम्पियर इंटू मीटर, और ये डिस्टेंस है तो इसकी यूनिट भी डिस्टेंस मीटर होगी, तो यूनिट हो जाएगी एम्पियर इंटू मीटर स्क्वायर। चुंबकीय आघूर्ण एम से दर्शाते हैं, ध्रुव प्रबलता गुणित जो <clears throat> प्रभावकारी लंबाई होती है वो होती है, और इसकी इकाई जो है एम्पियर इंटू मीटर होती है, लेंथ मतलब प्रभावकारी लंबाई की मीटर होगी, तो मीटर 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 का स्क्वायर हो जाएगा, तो ampere into metre square is the S I unit of magnetic moment, चुंबकीय आघूर्ण की एस आई मात्रक होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धारावाही परिनालिका, एक धारावाही परिनालिका एक सोलेनाइड है, करंट कैरिंग सोलेनाइड, उसको हमने फ्रीली मूव कर दिया या लटका दिया है, हमने सस्पेंडेड कर दिया है फ्रीली, तो वह कौन सी डायरेक्शन में स्टे करेगी? तो आपको पता है वो नॉर्थ साउथ डायरेक्शन में स्टे करती है, नॉर्थ साउथ डायरेक्शन। तो उत्तर होगा उत्तर से दक्षिण दिशा में वो क्या करेगी, ठहरेगी। क्वेश्चन है, अक्षीय स्थिति में निरक्षीय स्थिति की तुलना में चुंबक के मध्य बिंदु से उतनी दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है। देखिए क्या पूछ रहे, ये पूछ रहे हैं कि एक एक्सियल कंडीशन है और एक इक्वेटोरियल कंडीशन है। अगर एक्सियल कंडीशन में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बी ए है और इक्वेटोरियल में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बी ई है, तो इनका रेशो कितना होता है। वो पूछ रहा है कि ये इसके रिस्पेक्ट में कितने टाइम्स होता है, तो आपको पता होगा ये डबल होता है, टू टाइम्स होता है। तो यहाँ पर आ जाएगा डबल या दुगना, तो चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है, दुगना, और यहाँ हम लिख सकते हैं डबल। नेक्स्ट क्वेश्चन राइट देखते हैं। धारावाही परिनालिका खालिस्तान की तरह व्यवहार करती है। तो धारावाही परिनालिका जो है वो आपने पढ़ा होगा, एक दंड चुंबक की भांति व्यवहार करती है। तो एक करंट कैरिंग सोलेनाइड जो है behave like a bar magnet, तो बार मैग्नेट की तरह बिहेव करेगी। तो याद रखेंगे कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार मैग्नेट की तरह बिहेव करेगी। नेक्स्ट है, एक चुंबकीय आघूर्ण एम वाले चुंबक को उसकी लंबाई के अनुदिश दो बराबर भागों में काटने पर चुंबकीय आघूर्ण क्या होगा। On cutting a magnet of magnetic moment M into two equal part along its length, the magnetic moment of each part become. बेटा ये अगर हमारे पास मैग्नेट है और इस मैग्नेट को इसकी लेंथ के according two divide two part में डिवाइड किया जाए, चाहे वो लेंथ के अकॉर्डिंग किया जाए या परपेंडिकुलर टू लेंथ किया जाए, दोनों कंडीशन में अगर इस पूरे मैग्नेट का जो मैग्नेटिक मोमेंट अगर पहले एम था, यहाँ भी पहले एम था, दोनों कंडीशन में अगर इस टाइप से कट करे या इस टाइप से परपेंडिकुलर कट करे, ये एक्सिस के परपेंडिकुलर ये एक्सिस के अलोंग है, तो यहाँ पर ये जो छोटा सा पार्ट है इसका magnetic moment M by two होगा। यहाँ भी कितना हो जाएगा, एम बाय टू, याद रखेंगे। तो दोनों ही कंडीशन में एम बाय टू होता है। प्रतिचुंबकीय पदार्थ प्रबल चुंबक से क्या होते हैं, तो diamagnetic substance are dash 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 with strong magnet, तो रिपल्स, रिपल होते, प्रतिकर्षित होते, तभी उन्हें हम प्रतिकर्ष प्रतिचुंबकीय कहते हैं। तो प्रतिकर्षित होते, रिपल्ड, याद रखेंगे। तो रिपल्स विथ स्ट्रॉन्ग मैग्नेट या मैग्नेटिक फील्ड। अनुचुंबकीय पदार्थ को चुंबकीय क्षेत्र में लटकाने पर क्षेत्र के क्या हो जाता है, तो अभी बताया मैंने कि प्रतिचुंबकीय पदार्थ क्या होते, प्रतिकर्षित होते, जबकि अनुचुंबकीय पदार्थ क्या होंगे, आकर्षित होते। मतलब a paramagnetic substance is suspended in a magnetic field, the field become the field become, तो ये फील्ड के तरफ क्या होंगे, अट्रैक्ट होंगे। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा अट्रैक्शन या अट्रैक्ट, और यहाँ आ जाएगा विद्युत चुंबकीय क्षेत्र के आकर्षित, तो ये आकर्षित हो जाते।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है, एक शब्द में उत्तर दीजिए, answer in one word और वन सेंटेंस। लेते हैं पहला क्वेश्चन, चुंबकीय आघूर्ण की दिशा कहां से कहां तक होती है? चुंबकीय आघूर्ण एम की बात कर रहे हैं तो एम की डायरेक्शन हमेशा S pole to N pole की ओर होती है, south pole to north pole. ये डायरेक्शन आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपकी एग्जाम में आ सकता है, आता रहता है। क्वेश्चन नेक्स्ट है, चुंबकीय रेखाएं बंद वक्र होती है या खुला? तो आपने टू टाइप की फील्ड लाइंस पढ़ी है, एक इलेक्ट्रिक, तो इलेक्ट्रिक क्या होती है बेटा, वो क्लोज होती है, ओपन होती है, ओपन होती है, तो हम बोलेंगे कि वो तो ओपन होती है। लेकिन ये जो मैग्नेटिक लाइंस होती है ये कैसी होती है, क्लोज कर्व होती है, ये बंद वक्र होती है। तो आपको याद रखना है कि ये बंद वक्र होती है, क्लोज कर्व होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन राइट करते, कौन सा चुंबकीय पदार्थ, कौन सा पदार्थ है ऐसा मैग्नेटिक सब्सटेंस जो क्यूरी जो लॉ है उसको फॉलो नहीं करता है? Which substance does not obey Curie's law? तो हमारा डायमैग्नेटिक सब्सटेंस, डायमैग्नेटिक सब्सटेंस या प्रतिचुंबकीय पदार्थ जो है वो क्या होगा, वो इस प्रकार के नियम को फॉलो नहीं करता, क्यूरीज लॉ फॉलो नहीं करता। विद्युत चुंबक किस पदार्थ के बनाए जाते हैं? तो electromagnetic electromagnets are made up of which from material are electromagnetics made? तो इलेक्ट्रोमैग्नेट्स मेड, अगर हम इलेक्ट्रोमैग्नेट्स की बात करें तो इनको बनाने के लिए हम यूज करते हैं सॉफ्ट आयरन। हिंदी में हम इसको बोल सकते हैं मृदु या नर्म लोहा। क्या बोल सकते हैं? नर्म लोहे के बनाए जाते हैं, सॉफ्ट आयरन के बनाए जाते हैं। तो याद रखेंगे, ये I am P question है, आएगा, ये छपने वाला है, तेईस में आ सकता है। चुंबक की प्रभावकारी लंबाई क्या होती है? तो मैग्नेट की इफेक्टिव लेंथ क्या होती है? आपने पढ़ा है इफेक्टिव लेंथ। यहाँ पर अगर नॉर्थ पोल है, यहाँ पर अगर साउथ पोल है, तो distance between two poles, it is distance between two poles of magnet is called effective length. दोनों ध्रुवों के बीच की दूरी को प्रभावकारी लंबाई कहा जाता है। आपने रिलेशन भी पढ़ा होगा, अगर इसकी एक्चुअल लेंथ एल है तो जो इफेक्टिव लेंथ होती है वो फाइव एल बाय सिक्स होती है। फाइव एल बाय सिक्स होगी इसकी इफेक्टिव लेंथ, मतलब उससे थोड़ी सी सिक्सटीन परसेंट अराउंड कम होती है। नेक्स्ट, चुंबक की चुंबकीय आघूर्ण का एस आई मात्रक क्या है? तो अभी बताया था हमने, एम का यूनिट, एम का यूनिट होता है एम्पियर इनटू मीटर स्क्वायर। तो एम्पियर इनटू मीटर स्क्वायर चुंबकीय आघूर्ण का मात्रक होता है, मैग्नेटिक मोमेंट का यूनिट होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सही जोड़ी बनाइए। सही जोड़ी बनाइए में बहुत आसान सा क्वेश्चन है और ये जोड़ी मैच the column जो है ये उसके सामने ही लिखा हुआ है, अब देखेंगे तो इजीली आपको समझ में आ जाएगा। ये अभी मैंने बताया था फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल आयरन होता है, आयरन नहीं दिया उसको घुमा कर दे दिया स्टील। नेक्स्ट है पैरामैग्नेटिक सब्सटेंट, तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंट जो है उसकी तरह बिहेव करता है एल्यूमिनियम, और डायमैग्नेटिक सब्सटेंट जो है उसमें यूज होता है कॉपर। तो copper is a example of diamagnetic substance. Paramagnetic substance का जो एग्जाम्पल है वो एल्यूमिनियम है, एंड फेरोमैग्नेटिक का आयरन हो सकता है, कोबाल्ट हो सकता है, निकेल हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हम लास्ट क्वेश्चन है शायद, मैच the column, ये अच्छा क्वेश्चन है। अब हमको यहाँ पर मैच करना पड़ेगा प्रॉपर। कुछ चुंबकीय आघूर्ण एम की बात की है तो M is equal to N I A होता है, ये एक फार्मूला है, M is equal to N I A, ये शायद फर्स्ट का होगा। देखते स्थितिज ऊर्जा जो है, पोटेंशियल एनर्जी जो है उसका ये फार्मूला है, और एम बी कॉस थीटा के इक्वल होगा। तो यहाँ पर हम राइट कर सकते हैं it is a answer of two. Third है चुंबक को घुमाने में किया गया कार्य, work done in rotating the moment, तो रोटेशन में जो वर्क डन होता है वो होता है M B into one minus cos theta, तो ये थर्ड का आंसर आंसर होगा हमारा। फोर्थ है निरक्षीय स्थिति में क्षेत्र की तीव्रता, magnetic field in non astronomical state या इक्वेटोरियल स्टेट, तो आप जानते हैं कि ये mu zero by four pi M by D cube, यहाँ भी mu zero by four pi two M by D cube, तो ये टू एम जो है वो इक्वेटोरियल नहीं एक्सियल पोजीशन में होती है, तो ये एक्सियल पोजीशन की बात की है तो एक्सियल पोजीशन फिफ्थ का आंसर होगा, तो फोर का हमारा आंसर हो जाएगा। ये हमारा आंसर फोर का होगा, mu zero by four pi M by D to the power three. तो हम फिर से इसको मैच करते, मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो M is equal to N I A के इक्वल होता है। इस पर याद रखेंगे आप, M is equal to N I A, numerical बनता है इस पर, करंट दे देंगे, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन दे देंगे, नंबर ऑफ टर्न्स दे देंगे, तो आपको मोमेंट फाइंड करने को दिया जाएगा, आप इजीली फाइंड कर सकते हैं। पोटेंशियल एनर्जी के लिए minus M B cos theta, अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था मैक्सिमम कितनी होती है तो एम बी के इक्वल होती है। थर्ड वर्क डन की बात करें तो वर्क डन होता है M B into one minus cos theta. Fourth equatorial position में अगर हम मोमेंट की बात करें, ये <clears throat> field की बात करें तो mu zero by four pi M by D to the power three, और एक्सियल स्टेट में वही हो जाएगा लेकिन डबल। Thank you. <clears throat> ये आज का हमारा मैग्नेट का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक था, आप इसको अच्छे से ध्यान से पढ़िए और हमारा जो सेशन है कैसा लगा हमको कमेंट करके बताइए। Thanks.